हे हे कैसे हैं आप सभी? तो आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं Samsung Galaxy J6 का कैमरा डिटेल सेटिंग्स। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये है गैलेक्सी J6 and कितना खूबसूरत मोबाइल डिवाइस है ये। देखिए आप, हम ज़्यादातर आजकल ग्लास फिनिश वाला देख रहे हैं, वही प्रीमियम कहते हैं, लेकिन यहाँ पर देखिए ब्यूटीफुल मैट लुकिंग फिनिश, इतना भी बोल्ड कलर नहीं और बहुत ही सटल ब्लू कलर इन्होंने दिया है सैमसंग ने, और फिट एंड फिनिश भी बहुत ही ब्यूटीफुल है। तो अगर आप देख रहे हैं कि Samsung Galaxy J6 लेना है या नहीं तो ज़रूर कंसिडर कीजिए सीरियसली। देखिए कितना ब्यूटीफुल गॉर्जियस लुकिंग फ़ोन है। 13 मेगापिक्सल का रेयर कैमरा मिलता है, F one point nine aperture, L E D flash भी है एंड उसके साथ फिंगरप्रिंट स्कैनर एंड सामने आपको 8 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है, वो भी एफ वन पॉइंट नाइन अपर्चर, यानी कि आपको लो लाइट कंडीशन में बहुत ही अच्छा पिक्चर्स मिलेगा फ्रंट कैमरा से, और उसके साथ एल ई डी फ्लैश भी है। तो ये बहुत ही एडवांटेज है कि आपको एलईडी फ्लैश भी मिलता है and F one point nine aperture वाला कैमरा मिलता है, तो बहुत ही बढ़िया इमेजेस आएंगे सेल्फी हो या फिर बैक कैमरा से। तो आज के अभी के वीडियो में हम देखने वाले हैं कि क्या-क्या कैमरा सेटिंग्स ऑफर करता है और कैसे आप इसको बहुत ही अच्छी तरह से यूज़ करके अच्छे पिक्चर्स कैप्चर कर सकते हैं। तो ये है Samsung Galaxy J6 का camera user interface. Video start करने से पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बने रहिए एंड लाइक कीजिए इस वीडियो को, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और सपोर्ट करें हमारे वर्क को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। अगर आप कैमरा आइकॉन पर टैप करेंगे तो ऑब्वियसली कैमरा ओपन ही होगा। अगर आप लॉक स्क्रीन पर है, ऐसा देखिए लॉक स्क्रीन पर है तो कैमरा आइकॉन यहाँ पर है, जस्ट स्वाइप ऐसे कीजिए तो फिर से कैमरा ऑन हो जाएगा। तो अभी जैसे कि आप यहाँ पर एक छोटा सा आइकॉन बबल वाला देख सकते हैं, जहाँ चाहिए वहाँ मूव कर सकता हूँ। एंड अगर आपका हाथ यहाँ तक पहुँच नहीं रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, ये वाला आइकॉन यहीं पर ले सकते हैं। अगर आप लेफ्ट से कैप्चर कर रहे हैं तो देखिए यहाँ पर मूव कर सकते हैं। क्या है ये बटन, जस्ट अगर आप ऐसे टैप करेंगे तो पिक्चर कैप्चर होगा। जी हाँ, ये है शटर बटन। तो मूवेबल शटर बटन इन्होंने फीचर दिया है, बहुत ही अच्छा है। तो बार-बार आप यही यूज़ नहीं करना पड़ेगा, तो ये वाला आइकॉन जहाँ पर आप रखेंगे वहाँ पर मूव होगा एंड ऐसे टैप करेंगे तो कैप्चर हो जाएगा। तो ये कहाँ से आया, देखिए यहाँ पर सेटिंग्स आइकॉन है ना, जस्ट टैप करना है आपको। एंड अगर आप नीचे जाएंगे तो फ्लोटिंग कैमरा बटन, आप इसको एक बार एनेबल कर दीजिए तो यहाँ से वो कैमरा शटर बटन ऑन हो जाएगा। तो इसके बाद यहाँ से शुरू करते हैं हम कंटिन्यूअस शॉट। क्या है कंटिन्यूअस शॉट की, जब भी आप इस कैमरा शटर बटन को टैप एंड होल्ड करेंगे तो बिल्कुल देखिए कितना fast within a second up to ten images आपको कैप्चर कर देगा। यानी कि आप कोई भी फ्रेम मिस नहीं करेंगे। जो भी ऑब्जेक्ट जो भी कैप्चर करना चाह रहे हैं, आप स्ट्रीट में हो, कहीं भी हो, अगर पर्सन का कुछ भी आप मिस नहीं करना चाहते फ्रेम तो जस्ट टैप एंड होल्ड बहुत सारे आपको इमेजेस बिना कोई फ्रेम मिस किए आपको कैप्चर हो जाएगा। तो ऐसे आप कंटिन्यूस शॉट को ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। यूजुअली क्या होता है अदर ब्रांड के मोबाइल में जस्ट टैप एंड होल्ड करेंगे तो बर्स्ट शॉट करके आता है। सैमसंग में भी पहले ऐसा ही था, लेकिन अभी उन्होंने चेंज करके कंटिन्यूस शॉट मोड बना दिया है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं फुल व्यू है। जस्ट आप इसको एक बार टैप करेंगे तो full view turn on 18.5 is to nine aspect ratio यानी कि आपका इमेज साइज थोड़ा डाउन होगा इससे, लेकिन खैर फुल व्यू मिलता है मोबाइल में देखने के लिए, बहुत ही अच्छा लगता है इमेजेस फुल व्यू में। तो ये है full view off and on. तो नेक्स्ट हम चलेंगे ऑटो। तो ऑटो जैसे कि आपको पता ही है, जब भी आप कैमरा ओपन करेंगे इसी मोड पर रहेंगे आप ऑटो पर, यानी कि जस्ट पॉइंट एंड शूट। अभी इसमें क्या कर सकते हैं, देखिए जस्ट अगर आप यहाँ पर फोकस चाहते हैं या फिर मान लीजिए इस लीव पर फोकस चाहते हैं तो आपको क्या करना है, जस्ट टैप टू फोकस। अभी यह फोकस हो गया। अगर थोड़ा डार्क लग रहा है आपको तो ये बल्ब वाला जो है इसको थोड़ा इंक्रीज कीजिए स्वाइप अप करके, थोड़ा अगर बढ़ाएंगे तो एक्सपोजर वैल्यू ज़्यादा होगा। कितना ब्राइट एंड इवनली लिट आया देखिए, ज़्यादा नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा इंक्रीज या डिक्रीज करके आपके सीन के ऊपर डिपेंड करता है या कि आपको क्या करना है। तो आप ऐसे करके बहुत ही अच्छा कैप्चर कर सकते हैं। तो यह था टैप टू फोकस एंड उसके बाद इससे एक्सपोजर वैल्यू आप चेंज करके देखिए। एंड यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हैं फिल्टर्स है, तो इसको टैप करेंगे तो आप ब्यूटी फिल्टर्स लगा सकते हैं या फिर डिफ़ॉल्ट जो भी ऑटम का कोजी क्लासिक ऐसे अलग अलग फीचर्स है। जस्ट टैप करेंगे तो लाइव आपको दिखाई देगा कि कैसे पिक्चर आने वाला है। तो ऐसे आप कैप्चर करके वो वाला फिल्टर अप्लाई कर सकते हैं। अगर डिफ़ॉल्ट लाना है यहाँ पर रिमूव इफेक्ट करके है, जस्ट टैप करें तो नॉर्मल हो जाएगा। तो ये है, यहाँ से फिल्टर आप यूज़ कर सकते हैं। एंड छोटा सा आइकॉन यहाँ पर दिख रहा है, ये है सैमसंग मॉल। जी हाँ, अगर देखिए कुछ सब्जेक्ट पर पॉइंट आउट कर रहे हैं एंड अगर आप उसके रिलेटेड डिटेल इंफॉर्मेशन चाहते हैं तो आपको क्या करना है, जस्ट छोटा सा आइकॉन है, टैप कीजिए, इंस्टेंटली सैमसंग मॉल पर जाके इंटरनेट से आपको उसके रिलेटेड इंफॉर्मेशन देगा। तो ये आप सैमसंग मॉल ज़रूर यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया फीचर है सैमसंग से। एंड नेक्स्ट वन यहाँ पर ब्यूटी है, तो ब्यूटी पर चलते हैं। जैसा कि नाम है ब्यूटी, तो आप ब्यूटी शॉट्स लेने के लिए ब्यूटी मोड लीजिए। यहाँ से आपको एक छोटा सा स्पार्कलिंग जैसा स्टार जैसा आइकॉन है, टैप करना है आपको। देखिए यहाँ से स्किन कस्टमाइज कर सकते हैं, यहाँ से फेस कस्टमाइज कर सकते हैं एंड आइज। तो इतने अच्छे फीचर्स दिए हैं, रेयर कैमरा को भी दिया है एंड फ्रंट कैमरा को भी है ऐसा आइकॉन। तो आप बिल्कुल पर्सन्स को जैसा ब्यूटीफाई चाहते हो वैसा आप कर सकते हैं। यहाँ से टैप करना है एंड स्लाइडर को मूव करके देखिए कि अगर आपको फेस कुछ बदलना है, फेस का कलर हो, स्किन का कलर हो या फिर स्मूथनेस हो, यहाँ से आप बिल्कुल स्लाइडर को चेंज करके कर सकते हैं। तो ये है ब्यूटी मोड। तो ब्यूटी मोड के हिसाब से ही उन्होंने दिया है। यहाँ पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का टेक्नोलॉजी हो या फिर ड्यूअल कैमरा हो, वैसा कुछ भी नहीं, सिंगल कैमरा है, लेकिन ये ब्यूटी मोड बहुत ही अच्छी तरह से वर्क होता है। तो ये है सैमसंग का यूएसपी। तो नेक्स्ट है प्रो मोड। यहाँ पर प्रो मोड पर देखिए ISO, white balance and exposure value. अभी हमने एक्सपोजर वैल्यू को ऑलरेडी देख लिया है। जस्ट आप टैप करेंगे तो वो बल्ब वाला आइकॉन था ना, वही एक्सपोजर वैल्यू यहाँ पर है। तो टैप करके यहाँ पर स्लाइडर आप बूस्ट या फिर डार्क कर सकते हैं ऐसा। तो इवनली लिट इमेजेस लाने के लिए थोड़ा अगर आप बढ़ाएंगे तो अच्छा, इंडोर यूजुअली इंडोर में बहुत हेल्प होता है। अगर आप आउटडोर में लैंडस्केप ले रहे हैं तो माइनस में लीजिए आप, थोड़ा अंडर एक्सपोज करके, यानी कि आपका क्लाउड्स का हो, ब्लू स्काई का हो, वो अच्छी तरह से डिटेल में मिलता है और बहुत ही हेल्प होता है इमेजेस को। तो ऐसे आप एक्सपोजर वैल्यू को यूज़ करें। द नेक्स्ट वन है यहाँ पर आईएसओ। इसको हमेशा आप ऑटो पर ही छोड़ दीजिए, क्योंकि अगर आप इसको चेंज करेंगे तो इसके रिलेटेड शटर स्पीड यहाँ पर चेंज करने के लिए नहीं है, तो इसलिए इसको आप ऑटो पर ही रखें। तो नेक्स्ट यहाँ पर देखिए मीटरिंग है, ये वाला matrix centre wide and spot, ये कैसे वर्क करता है देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है। कोई भी कैमरा में अगर ले रहे हैं आप तो मीटरिंग मोड ज़रूर यूज़ कीजिए। मान लीजिए अगर फुल फ्रेम में आपको फोकस्ड इमेज चाहिए, शार्प इमेज चाहिए, तो क्या करना है आपको मैट्रिक्स मीटरिंग पर कैप्चर करना है। जस्ट ब्रीफ बता रहा हूँ आपको, डिटेल में नहीं जाऊंगा। तो मैट्रिक्स मोड। तो नेक्स्ट है सेंटर वेड। अगर सेंटर फ्रेम पर यहाँ पर आपका कोई भी पर्सन है या फिर ऑब्जेक्ट है, उसको सिर्फ शार्प करना चाहते हैं तो centre wide. And the next one is spot, जैसा कि नाम है, कोई भी फ्लावर्स का या फिर सिर्फ सिंगल सब्जेक्ट का पर्सन का कैप्चर कर रहे हैं तो स्पॉट मीटरिंग रख के आप क्लिक कीजिए। देखिए ब्यूटीफुल इमेजेस आपको मिलेगा बैकग्राउंड ब्लर करके। तो सेपरेटली बैकग्राउंड ब्लर करने के लिए यहाँ पर सैमसंग में कुछ भी नहीं है, तो आप इस मीटरिंग को स्पॉट रख के आप कैप्चर करके देखें, बहुत ही अच्छा बैकग्राउंड ब्लर वाला इमेजेस आपको मिलेगा। तो ये है मीटरिंग मेथड, यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। अगर आप वाइट बैलेंस पर चेंज करना चाहते हैं तो वाइट बैलेंस क्या है कि अगर आप इंडोर सिचुएशन में या फिर बाहर भी कैप्चर कर रहे हैं, ठीक से ये कलर्स नहीं ले रहा है, तो यहाँ से आप एक्सपेरिमेंट करके देख सकते हैं। तो ये टेम्परेचर केल्विन चेंज होता है, तो जितना कम नंबर रहता है उतना कूलर इमेजेस मिलेगा एंड जितना ज़्यादा नंबर रहता है उतना वार्मर इमेजेस मिलेगा। तो ये डिपेंड करता है कि क्या सीन कैप्चर कर रहे हैं आप एंड वहीं पर आपको चेंज करके देखना है। तो इतना ऑप्शन है प्रो में। नेक्स्ट मूव करेंगे एच डी आर। तो जैसा कि नाम है हाई डायनामिक रेंज, आपको पता ही होगा एच डी आर कैसे यूज़ करें, तो उसको यूज़ कर सकते हैं यहाँ से। बेसिकली इवनली लिट इमेजेस मिलेगा एंड उसके साथ आपको थोड़ा शेडोज एंड हाईलाइट्स में बूस्ट मिलके आपको अच्छा इमेजेस मिलेगा। तो लेकिन एक बात ध्यान रखना है कि बिल्कुल स्टेडी रखना है आपको, ताकि शेकी इमेजेस, ब्लर इमेजेस ना आए।
नेक्स्ट है पनोरमा, जैसा कि नाम है, आप एक बार टैप करके ऐसे जस्ट ऐसे मूव करते जाइए, वो फ्रेम लेके ऑटोमेटिकली स्टिच करके आपको इमेजेस देगा 360 डिग्री, या फिर आप हाफ में भी कट कर सकते हैं ऐसे। देखिए कितना वाइड एंगल इमेजेस लग रहा है ना, तो ऐसा भी आप यूज़ कर सकते हैं पनोरमा को। नेक्स्ट है स्टिकर्स, तो सेल्फी फ्रीक्स के लिए, एंड अगर आप ज़्यादा ऐसे फंकी वाला इमोजीज हो कुछ भी हो यूज़ करते हैं स्टिकर्स, तो यहाँ पर है ऑटोमेटिकली फेस को डिटेक्ट करेगा। देखते हैं मिनियन को रिकॉग्नाइज करता है क्या कोई स्टिकर। अरे मिनियन को रिकॉग्नाइज ही नहीं किया, कम ऑन। चलिए, तो ये वाला इतना स्टिकर्स है, बहुत सारे स्टिकर्स है। आप अगर डाउनलोड करना चाहते हैं तो प्लस है, तो प्लस को टैप करेंगे तो इंटरनेट से वो और भी स्टिकर्स देगा आपको। यहाँ से आप यूज़ कर सकते हैं। स्टैम्प्स है अलग अलग, बेस्ट फ्रेंड, देखिए यहाँ पर बेस्ट फ्रेंड का स्टैम्प है एंड इसको मूव कर सकते हैं, साइज बढ़ा सकते हैं, रोटेट कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे फीचर्स सैमसंग ने दिया है, तो ऐसे आप करके कैप्चर कर सकते हैं इमेज को एंड बहुत बढ़िया लगेगा। तो इसको माइनस है, टैप करेंगे तो बिल्कुल चला जाएगा, वैसे आप डिलीट भी कर सकते हैं। तो नेक्स्ट है नाइट मोड। तो नाइट मोड जैसा कि नाम है, बिल्कुल लो लाइट कंडीशंस में आप लेंगे तो बहुत ही अच्छा इमेजेस मिलेगा। लेकिन एक बात ध्यान में रखना है कि बिल्कुल शेक नहीं करना है आपको कैमरा, जस्ट ऐसे स्टडी रख के आप कैप्चर करिए और just one to two seconds hold कीजिए ताकि वो प्रोसेस हो सके। तो उसके बाद ही आप इमेजेस को देखना, बहुत ही खूबसूरत इमेजेस आएंगे नाइट में। तो ऐसे आप नाइट मोड को ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। तो इस सारे सेटिंग्स देखने के बाद ये एक सेटिंग है, यहाँ पर छोटा सा आइकॉन है सेटिंग्स का, तो छोटा सा आइकॉन जस्ट टैप करें एंड यहाँ से आपको पिक्चर साइज चेंज करने को मिलेगा। 18.5:9, 16:9 images capture कर सकते हैं। मान लीजिए अगर आप मॉनिटर स्क्रीन पर या फिर अपने लैपटॉप पर ज़्यादा इमेजेस देखते हैं अपने मोबाइल से, तो आप 16:9 में कैप्चर कीजिएगा, बहुत ही अच्छा एंड परफेक्ट एस्पेक्ट रेशियो वाला इमेजेस आपको मिलेंगे। And otherwise you have one is to one है। इंस्टाग्राम सोशल मीडिया पर बिना क्रॉप किए आप शेयर करना चाहते हैं क्लिक करके, कोई भी फ्रेम को लॉस नहीं होना है, तो वन इस टू वन में आप कैप्चर करेंगे तो देखिए इंस्टेंटली स्क्वायर इमेजेस ही मिलेगा, तो कोई भी फ्रेम में लॉस नहीं रहेगा। तो ऐसे आप एस्पेक्ट रेशियो को चेंज करके कैप्चर कीजिए, ना कि हमेशा इसी को रखना है ऐसा कुछ नहीं, डिपेंडिंग ऑन क्या कैप्चर कर रहे हैं वैसे आप चेंज कर सकते हैं। तो स्टार्टिंग यहाँ पर 13 मेगापिक्सल है, तो यहीं पर आपको फुल साइज इमेजेस मिलेगा। And video size full H D, four K नहीं, स्लो मोशन नहीं, कुछ भी नहीं सैमसंग में, एंड फुल एच डी है या फिर eighteen point five is to nine में फुल व्यू में कैप्चर कर सकते हैं, वन इस टू वन में भी है। तो ऐसे ऑप्शंस है, टाइमर लगा सकते हैं आप। तो सिमिलर फीचर अप्लाई होता है फ्रंट कैमरा को भी। यहाँ पर आपको सिर्फ वाइट सेल्फी मिलता है, सेल्फी मिलता है एंड ब्यूटी स्लाइडर है, तो बस इतने फीचर्स यूज़ कर सकते हैं। लेकिन बहुत ही बढ़िया इमेजेस आता है, आप इसको मैं टेस्ट करके देखा हूँ तो आप ट्रस्ट कर सकते हैं, फ्रंट कैमरा हो या फिर रेयर कैमरा। तो यहाँ से भी पिक्चर साइज फ्रंट कैमरा का 8 मेगापिक्सल है, वो चेंज कर सकते हैं। And even for video size.
एंड उसके बाद देखिए यहाँ पर शूटिंग मेथड्स हैं, तो आप टैप करके सेल्फी ले सकते हैं। एंड यहाँ पर पाम को दिखा के भी आप सेल्फी को कैप्चर कर सकते हैं। एंड यहाँ से ग्रिड लाइन्स ऑन होता है थ्री क्रॉस थ्री। अगर आप मेरे दूसरे वीडियोस नहीं देखे तो ज़रूर देखिए, बहुत ही अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया हूँ कि ग्रिड लाइन्स कैसे यूज़ करें, किसके लिए यूज़ होता है, बाकी सब। एंड वहाँ से आप देख सकते हैं। यह है लोकेशन टैग, जीपीएस ऑन करके लोकेशन टैग लगा सकते हैं। एंड रिव्यू पिक्चर्स क्लिक करने के बाद अगर फोटो देखना है आपको इंस्टेंटली तो रिव्यू पिक्चर्स इसको एनेबल कीजिएगा। एंड फ्लोटिंग कैमरा बटन जैसे कि मैंने पहले वीडियो पर दिखाया। एंड यहाँ पर वॉल्यूम की है, तो वॉल्यूम की किसके लिए यूज़ करना चाहते हैं वो वाला आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। Take pictures, record video, system volume, तो ऐसे कस्टमाइज़ करके आप जिसको यूज़ ज़्यादा करते हैं वॉल्यूम बटन वो वाला आप रखिए। एंड लास्ट में रीसेट सेटिंग्स, रीसेट सेटिंग्स यानी बिल्कुल जो डिफ़ॉल्ट था, नया मोबाइल कैसा था कैमरा सेटिंग्स वैसा ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा। तो इतने सारे फीचर्स एंड सेटिंग्स है दोस्तों Samsung Galaxy J6 में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक पर ठोकिएगा, सब्सक्राइब करके बने रहिए, सपोर्ट कीजिए हमारे चैनल को। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर अपना, बाय बाय।